दिल्ली के लालकिला मैदान में आयोजित रामलीला में कई नेता शामिल हुए कॉंग्रिस नेता सुनिया गाधी, राष्टपती द्रौपदी मुर्मू और उपराष्टपती जगदीब धनकर की मौजूर्गी में रावर दहन का कारेक्रेम हुआ राष्टपती मुर्मू ने रावर के पुतले को दहन किया और देशवासियों को विज्यादश्मी की हर्दिक्षु कामनाई दी उन्होंने मंच्ती संभोधित करते हुए कहा विज्यादश्मी का पर्वे महान राष्टपती और मुल्यों की संस्रीती को दर्शाता है पुराई पर अच्छाई और असत्य परस्त्य की जीत के रूप में मानो मुल्यों के आदर्श का प्रतीक है